नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे route mobile IPO. क्या हमें route mobile IPO में invest करना चाहिए? क्या route mobile IPO invest करने के लिए आप परफेक्ट कैंडिडेट है? अभी दो आईपीओ का सब्सक्रिप्शन चल रहा है, हैप्पीएस्ट माइंड और route mobile IPO. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे route mobile ipo के प्राइस के बारे में और उसके कंपनी ओवरव्यू के बारे में, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, उसके मैनेजमेंट कौन है उनके बारे में, और कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, किस सेगमेंट में कंपनी वर्क करती है। तो क्योंकि आप और हमें आ, किसी भी आईपीओ में invest करने से पहले हमें कंपनी के बिजनेस मॉडल, कंपनी का बैलेंस शीट में कितने कंपनी प्रॉफिट में है, लॉस में है, और कोई आईपीओ हमें जो प्राइस जो ऑफर कर रहा है वो हमें कितना महंगा मिल रहा है, इस बात को, इन छोटी-छोटी बातों को हमें जान समझ करके उसमें invest करना चाहिए। तो आइए दोस्तों, अब हम लोग आगे वीडियो को प्रोसेस आगे करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि हमें क्यों आ, route mobile में invest करना चाहिए या फिर हमें Stay Away, यानी कि हमें इससे दूर रहना चाहिए। यहाँ हमें मुनाफा मिल सकता है और नहीं भी मिल सकता है। तो इसका हम डिटेल में केस स्टडी करते हैं। तो आगे अब हम अब इस वीडियो को प्रोसेस करते हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम है आलोक कुमार और आपका आपके चैनल TheInvestingmantra में स्वागत है। और जिन भाइयों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज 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 सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि यहाँ पे आपको valuable investing information, stock of the week और बेसिक ऑफ stock market के course, valuable course, technical analysis, fundamental analysis आपको यहाँ पे चैनल पे उपलब्ध है। आप जा करके चैनल पे कभी भी आप फ्रीली में सारे डॉक्यूमेंट, सारे वीडियोस अवेलेबल है, आप उसे रीड कर सकते हैं और उससे आप बेनिफिट ले सकते हैं। तो आइए दोस्तों, बिना समय गवाए अब हम लोग Analysis करते हैं कि क्यों हमें route mobile ipo में invest करना चाहिए। आइए दोस्तों, तो अब हम लोग route mobile ipo की Analysis करते हैं। ये आपके सामने मेरा TheInvestingmantra channel YouTube का खुला हुआ है। यहाँ पे आप जाकर के वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन और वीडियो रीड कर सकते हैं, जो कि डेली अपडेट और निफ्टी बैंक निफ्टी Analysis, उसके बाद वीकली स्टॉक Analysis और basic of stock market lecture series available है। तो आइए अब हम लोग सबसे पहले जाने की कोशिश करते हैं route mobile ipo का OFFER PRICE क्या चल रहा है। तो यहाँ पे हम देखते हैं route mobile ipo की ये आपका route mobile IP limited, route mobile limited का क्या है, the QIB portion net more than 50% of the offer, retail के लिए 35% का ऑफर है। और हमारे लिए जो इंफॉर्मेशन है कि बिड ऑफर प्रोग्राम क्या है, तो bid offer program open on Wednesday, that means the today September 9 2020, और bid offer close on Friday September 11 2020। तो ये Route Mobile IPO का प्राइस है बिड ऑफर का। तो यहाँ से अब हम लोग देखते हैं कि हमें क्यों invest करना चाहिए। तो सबसे पहले किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने से पहले हमें आपको क्या देखना चाहिए कि वो आखिर वो Route Mobile कंपनी करती क्या है, ये कंपनी कौन है, कंपनी को चलाने वाले कौन है। तो आइए अब हम लोग देखते हैं कि कंपनी कौन है, कंपनी को चलाने वाले कौन है। तो हम चलते हैं कंपनी की वेबसाइट पे route mobile dot com, company profile, और वेबसाइट को वैलिडेट करने के लिए आप यहाँ पर जो है मैं आपको आप यहाँ पे देखिए कि जो यहाँ पे कंपनी की जो वेबसाइट इन्होंने सेबी को जो इन्होंने रजिस्टर कर रखा है Route Mobile डॉट कॉम। तो Route Mobile डॉट कॉम पे इनकी सारी इंफॉर्मेशन हम लोग कलेक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो ये कंपनी का वेबसाइट है Route Mobile डॉट कॉम। तो कंपनी प्रोफाइल में इनकॉर्पोरेटेड इन 2004 मुंबई इंडिया, 2004 से कंपनी ने स्टार्ट किया, 300 प्लस इसके एम्प्लॉय है, 18 से ज्यादा लोकेशन में across Africa, Asia Pacific, Europe, Middle East, North America. इसमें कस्टमाइज Messaging सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है, 6 स्ट्रैटेजिकली लोकेटेड इसके डेटा सेंटर है, सॉफ्टवेयर रिलेटेड है, कम्युनिकेशन में 2.5 plus billion message per month in fiscal 2020 में। ये Messaging सर्विस का, क्लाउड कंप्यूटिंग का इनका uh, काम है basically across to 800 plus mobile network operator across the global June 3020। तो मोबाइल ऑपरेटर के साथ जुड़ करके इनका काम का एक मॉडल है। तो उसका हम आगे डिटेल में भी चर्चा करेंगे कि मॉडल तो है। अब हम देखते हैं कि इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन है कंपनी के। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में आइए यहाँ पे देखते हैं कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में राजदीप गुप्ता और संदीप गुप्ता। तो Chandrakant Gupta chairman and non executive director हैं और managing director and group CEO जो है राजदीप गुप्ता और non executive director Sandeep Gupta और रामाचंद्रन सिवास्थानु इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं और इनके दो डायरेक्टर और हैं जो आ, ये सुधा नवंदार और निमेश सलोत। तो आइए अब देखते हैं कि यहाँ पे जो सेबी के पास जो डॉक्यूमेंट है उनमें कौन है। तो यहाँ पर दो लोगों का नाम आता है Route Mobile में, दो डायरेक्टर का, राजदीप गुप्ता और संदीप गुप्ता का। तो आइए अब हम देखते हैं कि राजदीप गुप्ता और संदीप गुप्ता कौन है। तो मैंने इनका लिंक्डइन का प्रोफाइल निकाला हुआ है। लिंक्डइन के प्रोफाइल में हम इन्हें देखते हैं कि इनकी क्या क्वालिफिकेशन है, कौन है। तो आइए, Rajdeep Gupta group CEO Route Mobile limited, और यहाँ पे इन्होंने अपना जो दिया है कि computer science graduate from Mumbai University with over 22 year of industrial experience in software and telecommunication domain. And uh, उसके बाद आप देखिए कि co founded Route SMS solution limited, Route Mobile Limited. He work with a number of renowned multinational organization in India, abroad, USA, Gurukul online, Spectrum. तो यहाँ इन्होंने अपनी कैरियर की कब कहाँ कैसे शुरुआत की थी, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले इन्होंने कहाँ से, तो इनका नीचे चलते हैं। पोदार हाई स्कूल से इन्होंने अपना हाई स्कूलिंग की, नेशनल कॉलेज से बीएससी फिजिक्स कंप्यूटर साइंस में 1991-97 से इन्होंने किया। एपटेक कंप्यूटर सिस्टम से 97 में इन्होंने एज ए इंस्ट्रक्टर अपना कैरियर स्टार्ट किया। उसके बाद एआईएस कंप्यूटर यूएसए में 98 से 2000 में ग्रेट अटलांटा एरिया में ये यूएस में, उसके बाद टीम लीडर रहे। उसके बाद technical head Gurukul online learning solution के बने। उसके बाद सीनियर कंसल्टेंट स्पेक्ट्रम नेटवर्क के, और 2004 में इन्होंने Route Mobile कंपनी का स्थापना की, स्टैब्लिशमेंट किया Route Mobile कंपनी का। आइए अब देखते हैं कि संदीप जी आ, इनका क्या प्रोफाइल है। संदीप गुप्ता मैनेजिंग डायरेक्टर है Route Mobile लिमिटेड। तो संदीप गुप्ता जी जो हैं, Sandeep Gupta is a chartered accountant and SAP certified consultant. एक डायरेक्टर जो है वो कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट हैं और दूसरे जो है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट और एसएपी सर्टिफाइड कंसल्टेंट हैं। तो the finance specialist with over 18 year of extensive experience in business analysis, 18 साल का इनको फाइनेंस में एक बहुत ही अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। उसके बाद ही work as many of the organization which include the Price Waterhouse Cooper India, Canvas India Private Limited, chartered accountant, SAP certified. अब आगे देखते हैं कि इन्होंने कैरियर की कब कहां कैसे स्टार्ट किया। तो कैरियर की इन्होंने स्टार्ट मुंबई यूनिवर्सिटी से इन्होंने बैचलर ऑफ डिग्री अकाउंटिंग और फाइनेंस में जो है ना 1991 से 1994 में किया। उसके बाद फिर इन्होंने सीए 97 से 2000 में इन्होंने फिर जो है ना सीए कंप्लीट अपना किया। उसके बाद फिर ये 2004 में, 2002 से 2004 तक इन्होंने जो है ना फिको एसएपी सर्टिफाइड कंसल्टेंट के तौर पे इन्होंने जो पीडब्ल्यूसी एंड कैनवस कंपनी में वर्क किया। उसके बाद 2004 में ये Route Mobile लिमिटेड के formerly known as the Route SMS solution, आज जो कंपनी का नाम है वो रूट एसएमएस सॉल्यूशन है, तो उसके ये मैनेजिंग डायरेक्टर बने। तो अब देखते हैं कि कंपनी का क्या ओवरव्यू है, कंपनी कितने डिटेल में काम करती है। तो कंपनी के डिटेल में काम करने के लिए हमें आना पड़ेगा। तो आइए अब देखते हैं कि Route Mobile लिमिटेड में ये रहा Route Mobile लिमिटेड का मैंने डाउनलोड किया हुआ है। Route Mobile लिमिटेड कंपनी का जो है रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस। तो जो जब भी कोई कंपनी आईपीओ लॉन्च करती है तो उसे अपना एक रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस लाना पड़ता है, जो सेबी को उसमें अपने उस प्रोस्पेक्टस में ये 468 का पेज का है, जिसमें कि वो डिटेल में अपनी कंपनी के प्लान्स, कंपनी के इंफॉर्मेशन सब कुछ वो शेयर करते हैं। तो आप देखिए कि Route Mobile Limited was incorporated as the Route SMS Solution Private Limited। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि रूट एसएमएस सॉल्यूशन, तो यहाँ पे मैंने route sms.com ये भी वेबसाइट मैंने ओपन किया हुआ है, ये भी इन्हीं की वेबसाइट है route sms.com। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं RCS business messaging Messaging, voice, firewall, analytics, operator और इनके जो स्टैटिक्स है, आप आगे जाकर के यहाँ पे डिटेल इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट कर सकते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि इन्होंने क्या सबमिट किया है कि Route Mobile कंपनी का। तो कंपनी 2004 में मई 14 2004 एट मुंबई महाराष्ट्र से ये इन्होंने स्टार्ट किया। अब ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि कंपनी का ओवरव्यू है, कंपनी का स्ट्रक्चर क्या है, कंपनी में बिजनेस मॉडल क्या है जो इन्होंने सेबी को जो बताया है। तो इसके लिए मैं अब कंपनी का स्ट्रक्चर पे आता हूं। तो कंपनी का स्ट्रक्चर में हमें अब चलना पड़ेगा industry overview, about the company and industry overview. तो unless noted otherwise, information in this section oriented mobile messaging market. The first is the mobile messaging market, market SMS, MMS, IM, email, RCS, ये सब इनका बिजनेस मॉडल है। A to P messaging opportunities, competitor and the forecast 17 2022। तो इनका जो है ए टू पी। आगे देखते हैं और इन्होंने क्या जो है डिटेल में डाला है। तो क्लाउड कम्युनिकेशन, तो क्लाउड कम्युनिकेशन में क्या है, cloud communication is the entirely new way to build, deploy, scale enterprise communication system. क्योंकि इन इस कंपनी का जो बिजनेस है वो आज का बिजनेस है, अभी से ये आगे आने में ये बिजनेस ग्रोथ और बढ़ेगा, जिसमें कि क्लाउड कंप्यूटिंग है, क्लाउड कम्युनिकेशन है, Messaging है, OTP है। तो इसमें इनका क्या है कि थोड़ा थोड़ा हम देखते हैं कि voice over internet protocol VoIP, VoIP जैसे कि स्काइप, स्काइप आप जो फोन यूज करते हो स्काइप कंप्यूटर पे बात करने में, वो एक VoIP services है। आप व्हाट्सएप पे जो फोन पे जो बात कर पा रहे हो, व्हाट्सएप टू व्हाट्सएप, व्हाट्सएप वो भी इंटरनेट कॉल होती है, तो वो भी एक जो है ना VoIP services में एप्लीकेशन आती है, Voice ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, जिसमें कि इंटरनेट से Voice जा सके। तो communication as the server, CAPS, unified communication, unified communication में enterprises, enterprises का उनका सर्वर काम करता है, जैसे आपका IVR काम करता है, तो बहुत सारी चीजें आती है। उसके बाद जो है service over telecom operator MNO। तो following are certain consumer facing use case by cloud communication service use by enterprise across the diverse sector. क्या है, वन टाइम पासवर्ड, जैसे आप बैंक में ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको एक वन टाइम पासवर्ड आता है, तभी आपका पेमेंट गो थ्रू होता है। उसके बाद जो है आप जैसे कि Email में भी जो है ना टू फैक्टर का अपने जीमेल में या किसी भी Email में आप जो ऑथेंटिकेशन लगाते हो तो उसमें आपको एसएमएस रिसीव होता है, OTP रिसीव होता है, OTP आप उसमें पंच करते हो, उसके बाद वो फिर आगे फर्दर प्रोसेस होता है। This is the highly secure program, the one time OTP password. Message update related to change in a flight schedule और boarding gate from the airlines to passenger. तो आप जैसे फ्लाइट में रिजर्वेशन होता है तो उसमें जो मैसेज शेड्यूलिंग है कि आपको जो है ना आपका बर्थ क्या अलॉट हुआ है, आपका सीट नंबर क्या है, उसके बाद कितने बजे जाएगी, या फिर आप जो टिकटिंग करते हो आईआरसीटीसी रेलवे से जो आप टिकट कटाते हो तो आपको आपका रिजर्वेशन, आपका सीट का वो डिटेल आपको आ जाती है, आपको मैसेज मिल जाता है। तो ये क्या हुआ, message update related to change flight schedule, boarding gate from airline to passenger, transaction confirmation and delivery update message from e commerce transaction. जब भी आप अमेजन या फ्लिपकार्ट में कुछ बाई करते हो तो आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हुआ या नहीं, तो आपको एक मैसेज आती है आपके मोबाइल फोन पे। तो इस टाइप की जो बिजनेस है आज के बिजनेस में ये कंपनी काम कर रही है। अब आगे देखते हैं क्या है कि soliciting miss call for supporting cause and polling for television show. अब आप कौन बनेगा करोड़पति शोज देखते हो तो उसमें कहता है कि आप जो है यहाँ पे फोन लाइन खुला हुआ, आप इतने बजे से इतने बजे तक फोन करो, आप वहां पे, या फिर जो है मिस कॉल, कभी जो है न्यूज कैंपेन जो चलता है कि आ, जैसे अभी हॉट टॉपिक है रिया चक्रवर्ती का, तो वहां पे आप मिस कॉल करके बताओ कि ये आ, क्या होने वाला है, ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए। तो ये सारा जो सॉलिसिटिंग मिस कॉल सर्विसेज है, तो आप प्रॉपर समझ पा रहे हो कि ये कंपनी का आज का सारा वर्क है। शॉर्ट मैसेज सर्विसेज, आपको कोई जो है ना एबीसी किसी टीडी कंपनी नाम से कोई मैसेज आती है तो वो short service message, multimedia message services MMS बना करके ये भी आपको जो है इस कंपनी का आज के डेट में जितनी बड़ी है वो सारे। उसके बाद instant messaging services, email, social messaging, ये इन कंपनी का मेन बिजनेस मॉडल है। अब आगे देखते हैं कि और इसमें क्या है कि क्लाउड कम्युनिकेशन में क्या है। ये थ्री टाइप में एप्लीकेशन काम करता है। Application to person A to P, इसको तीन भाग में डिवाइड किया है। कैसे कि an automated message sent by software application to device control by the human being. एक जो है ना कि ऑटोमेटेड मैसेज जनरेट हो जाता है जब भी आप कोई काम करते हो, जैसे आप एटीएम से पैसे निकालते हो तो सर्वर से ऑटोमेटिक मैसेज आ, आ जाता है उस उस डिवाइस में से कैलकुलेट होकर के कि आपका कितना ट्रांजेक्शन रह गया, कितना पैसा रह गया। तो ये application to person A to P में आता है। Person to application P to A में message sent by device control by human to software application for instance miss call for voting support, television reality show और कांस्टेंट। तो इसमें क्या हुआ कि वही टेलीविजन में कोई रियलिटी शो हो चल रहा है तो उसमें जो है ना मिस कॉल करो तो उनको पता चल जाता है। तो person to application P to A, machine to machine M to M, machine to machine में आ, इसका मेन टाइम आने वाला है, क्योंकि अब जो है आप देखो कि टेस्ला ने इलेक्ट्रिक कार निकाला, टाटा ने इलेक्ट्रिक कार निकाला, तो अब क्या है कि रोड भी इलेक्ट्रॉनिक होगी, कारें सारी इलेक्ट्रिक होगी, तो एक डिवाइस दूसरे डिवाइस से जो है ना कम्युनिकेट करेगी। तो मशीन टू मशीन कम्युनिकेशन का इनका कंसेप्ट है जो आने वाले अब टेन टू ट्वेंटी ईयर्स में मेन फीचर्स है। M to M, machine to machine communication sent by the device control by the software application to another software application, vehicle manufacturer measurement, car health. जैसे कि आपके आपके पास अभी कोई होंडा सिटी या वेरना कोई नई कार हो, नई कार में क्या है कि आपका जीपीएस लोकेशन आपका कहाँ पे कार का है वो आपको मैसेज से आपको पता चल जाता है। आप अपने Messaging से आपको जो है ना वो उसकी इंफॉर्मेशन पता चलती है, आपका डिवाइस वर्क करता है। तो अब आगे आते हैं ए टू पी। अब current state of communication as services C A P S. तो इस टाइप की मोबाइल चैनल काफी इनकी जो बिजनेस मॉडल है वो आज के टाइम का बिजनेस मॉडल है। Mobile messaging include SMS, RCS, OTT business messaging application, push notification, mobile voice services, email services. आप ये यहाँ पे सारा देखते जाओ। जूनिपर रिसर्च लेपर्ड बोर्ड, यहाँ पे एक्सटेंसिव प्रोग्राम इनका है। यहाँ पे जो है सी एम डॉट कॉम और capability and capacity the type. तो इसके डिटेल में अब हमें जाने की जरूरत नहीं है कि इसमें इस इसमें कौन कौन से कंपटीटर है। तो हीट पैप में देखेंगे तो सी एम डॉट कॉम भी इस टाइप की सर्विसेज देता है। उसके बाद जो है जी एम एस। लेकिन जो सबसे अच्छी बात क्या है, अब जैसे ट्विलो, ट्विलो का आप अगर कोई कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से तो आपको पता होगा ट्विलो, ट्विलो वो आपको सारी जो है ना मैसेज इसकी सर्विसेज देता है, मेल्टो, एमगेज। लेकिन इंडिया में कोई भी लिस्टेड कंपनी नहीं है, कोई भी पब्लिक लिस्टेड कंपनी नहीं है जिसका कि स्टॉक में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में प्रॉपरली लिस्टेड कंपनी हो। जो भी कंपनी काम कर रही है वह तो ये या तो फॉरेन की है, वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, लेकिन लिस्टेड स्पेस में ये कंपनी आने के बाद ये इसका और भी ज्यादा ग्रोथ मिलेगा, ऐसा मेरा मानना है एज अ टेक्निकल जो है ग्रेजुएशन बैकग्राउंड। तो mobile messaging term, mobile OTT, ये सारा तो ये आ गया कि कंपनी का ओवरव्यू स्ट्रक्चर। अब हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि कंपनी क्या, क्यों हम invest करें कंपनी में, क्यों हमें invest करना चाहिए। तो सेकेंड पार्ट में हमारा क्या है, फाइनेंशियल, कंपनी में हमें क्यों invest करना चाहिए। तो आइए अब हम लोग देखते हैं कि कंपनी में हमें क्यों invest करना चाहिए। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इनका जो आईपीओ लाने के पीछे जो इनका उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑफर क्या है। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ ऑफर में क्या है कि offer consist of fresh issue of up to equity share by our company generating, uh, generating sorry aggregating up to uh, 2400 million. और एक तो इसमें दो पार्ट है, एक क्या है कि फ्रेश इश्यू होगा आईपीओ, जो नए शेयर्स अलॉट होता है उसको फ्रेश इश्यू शेयर्स बोलते हैं। और एक जो प्रमोटर के पास जो शेयर्स होता है, जो कि प्रमोटर के पास uh, 96% शेयर है कंपनी का, तो उसमें से वो अपने कुछ हिस्से को बेचता है, तो उसको बोलते हैं पब्लिक ऑफर फ्लोर प्राइस पे। तो एफपीओ में, तो एफपीओ में वो अपने लगभग जो हिस्से को जो वो बेच रहा है, राउंड अबाउट छह तीन नब्बे, राउंड अबाउट वो अपने हिस्से को 40% के पास बेच रहा है, जिसमें कि कंपनी के पास जो उसे जो प्रमोटर के पास जो शेयर बचेगा वो 57.6% बचेगा। तो रेस्ट ऑफ वो अपना शेयर्स सभी प्रमोटर्स बेच रहे हैं थ्रू द एफपीओ ऑफर। तो the proceed from the offer for sale क्या है, यहाँ देखिए objective, our company propose to utilize the net proceed towards funding the following object, repayment और prepayment in full और part of certain borrowing of our company, acquisition other strategic initiative. यानी कि इनके पास जो भी डेट है उनको ये रीपेमेंट और प्रीपेमेंट से उसको चुकाना चाहते हैं। उसके बाद क्या है कि वो कुछ मुंबई में अपना ऑफिस खरीदना चाहते हैं और, और उनके बाद जो उनका जनरल कॉर्पोरेट पर्पस है और उनका जो एक स्ट्रैटेजिक एक्विजिशन इन्वेस्टमेंट का है कि वो अपने बिजनेस को फर्दर आगे ग्रो कर पाए। तो अब देखते हैं कि कंपनी के बैलेंस शीट पे हमें जो है, आइए फाइनेंस से पहले मैं आपको बता दूं कि इस कंपनी के जो सब्सिडरीज है वो है Route Mobile UK limited, 365 squad limited और route SMS solution FZE। ये इस कंपनी के सब्सिडरीज है जो कि फॉरेन में। आइए एक बार देखते हैं कि कंपनी का प्रोडक्ट और सॉल्यूशन क्या है। तो ये जो प्रोवाइड करते हैं ऑपरेटर्स को आइडेंटिटी, ब्रांड, Messaging में ओमनी चैनल, Voice, Email जो मैंने आपको पीछे बताया, और एंटरप्राइज में communication platform as a C A, C P S S में enterprise messaging, two way messaging, OTT business messaging, rich communication services, enterprise email sender, URL, click to call, missed call services, outbound dialer, जैसे बीपीओ, बीपीओ कंपनी इनका बीपीओ बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग जो कॉल सेंटर्स चलती है तो उसमें जो कॉल जो आती है, जैसे एयरटेल से आप कहीं पे भी कॉल लगाते हो किसी भी कॉल सेंटर में, जो कॉल रिसीविंग होता है और जो, जो कॉल वो वहां से कनेक्ट करते हैं तो ये डायलर कहलाता है। तो आउटबाउंड डायलर और ब्लेंडेड डायलर, तो ये डायलर का। उसके बाद route hub, instant virtual number, जैसे कि जस्ट डायल, जस्ट डायल में आप जब भी फोन करते हो तो उनका एक वर्चुअल नंबर होता है, तो वो instant virtual number, BPO, call centre, campaign management, industry focus solution में आप इसका देखो कि way to messaging solution, missed call solution, second में RML missed call, T to P, तो ये इसके सारे बिजनेस। ट्रैवल इंडस्ट्री में आप जैसे कि कस्टमर, कस्टमर आ गया, booking, booking confirmation, flight update, loyalty promotion message, crew rosters, flight detail update, ground staff को क्या आएगा, crew rosters, maintenance, scheduling, operation update, internal communication, HR update, organisation, तो सबको एसएमएस के थ्रू हर इंफॉर्मेशन शेयर हो जाएगा। इंटरनेट ऑफ थिंग्स में क्या आएगा, internet of things enabling communication solution, जिसमें कि route mobile SMS based solution है, उसमें क्या आएगा कि client has equipment deployed across the globe, सारे equipment send the heart beat testing message, आपके पास जो आपका क्या जो है ना हार्ट बीट चल रहा है वो भी आपको मैसेज से मिल जाएगा, रिस्पॉन्स आएगा। तो ये इनके सारे ये मॉडल है। डिटेल में हम दूसरे वीडियो में समझेंगे। यूआरएल शॉर्टनिंग सॉल्यूशन रिटेल, जैसे कि आप ट्विटर का कहीं पे भी लिंक शेयर करते हो तो लिंक शेयर करने के बाद क्या होता है कि यूआरएल आपका शॉर्ट हो जाता है और वो शॉर्ट यूआरएल उससे फिर वो खुल जाता है। तो यूआरएल सॉर्टिंग सर्विसेज है ना यूनिक फीचर। तो जितने भी कंपनी के यूनिक अभी डेट में टेक्नोलॉजी में चल रहा है वो सारे ये कंपनी उसी बेस्ड पे है जो लिस्टिंग स्पेस में होगी। तो इस कंपनी का आईपीओ की बात करें अगर एज ए टेक्नोलॉजी एस्पेक्ट में, तो ये धूम मचाने वाली है आने वाले टाइम में और इसमें हमें अच्छा खासा रिटर्न मिलने वाला है। SMS, firewall solution, telecom operator, क्योंकि इस फील्ड में कोई बड़ी कंपनी लिस्टेड है ही नहीं, ये इसका इसका कंपेटिटर नहीं है, इसलिए इस फील्ड में इसे पूरा का पूरा मिलने वाला है। इनका क्लाइंट सपोर्ट, बीपीओ ऑपरेटर, तो इनका क्या है कि रेवेन्यू टॉप फाइव क्लाइंट्स से इनका रेवेन्यू आया 24.92% एट में, उसके बाद फिर 2019 में आया 33.80%, फिर 2020 में 40। देखिए इनका रेवेन्यू बढ़ता ही जा रहा है। टॉप 10 क्लाइंट से ये टॉप 50 क्लाइंट 92%। तो आ, 2020 की बात करें, three month ended June, June quarter में इनको क्या आया कि दो हज़ार सात सौ सतासी कस्टमर और 1380 कस्टमर रिस्पेक्टिवली। अब इनके टेबल में ये इनके रेवेन्यू, तो किसी भी कंपनी का अगर वो अर्न करेगी रेवेन्यू आएगा, रेवेन्यू के बाद फिर उनका प्रॉफिट देखना होता है कि प्रॉफिट कितना है, एक्सपेंस क्या है। तो 50 million for the period of indicated क्या आया, कस्टमर काउंट ये 50 million less than the equal to 100 million. आप देखिए हर जगह इनका जो है ना बढ़ता हुआ ही जा रहा है। तो सोलह था फिजिकल उन्नीस में चौदह, बीस में बारह रह गया, मंथ जून में दो रह गया, थोड़ा सा यहाँ पे इनका घटा, लेकिन revenue higher than 100 million and less than equal to two fifty million, higher than 250 million में ये इसका दो बार का रहा। उसके बाद रेवेन्यू इनका स्प्लिट हुआ। बिजनेस रिस्पांस टू कोविड 19, तो कोविड 19 में इनका क्या इंपैक्ट रहा, तो कोविड 19 का इन्होंने जो इंपैक्ट दिया है कि pandemic March 2020, company response swiftly and implementing various process ensure our operation service to our customer continuing seamlessly. क्योंकि इनका ज्यादा इंपैक्ट होगा नहीं, इनका सारा डिजिटल डिजिटल कम्युनिकेशन है जिससे कि सारा कुछ आगे चलता है। सेल्स और marketing, suppliers, partners, product development की बात करें तो our product development process comprise team of 35 developer, product manager, Mumbai on Malta, June 30 2020। Award और सर्टिफिकेशन का इनका देखें, the company was rank in Fortune India next 500। तो ये सबसे बड़ी बात है कि नेक्स्ट फाइव फॉर्च्यून 500 में ये कंपनी शामिल हो गई है, जो कि रैंक इसको फॉर्च्यून ने भी किया है। तो award and certification. Further in 2019, our company was awarded Best Governed Company under Unlisted Segment Emerging Category. उसके बाद फिर जो है इनका Consumer Solution Award, SMS Global Award, Most Innovative Communication Solution Provider 2019।
उसके बाद अब ढेर सारे अवार्ड इनकी है आगे। अब देखें कि इनका कंपटीटर, तो क्लाउड कम्युनिकेशन में इनका कोई कंपटीटर नहीं है, जो कि जूनिपर रिपोर्ट्स में है कि cloud communication market is characterized by the fragmented highly competitive market participant. We compete with the other global A to P service provider including the Syniverse and Moblex, जो कि यूनाइटेड स्टेट की कंपनी, इंडिया में कोई है ही, है ही नहीं इनकी कंपनी। <coughs> अब इनका जो है ना, जो पॉलिसी और रेगुलेशन की बात करेंगे तो मैं इसको आगे डिटेल में ज्यादा ये मैं आपको आइए अब मैं आपको सब्सिडीज की इस कंपनी बताऊं कि Safe Air, Edge Consulting India Private Limited, Start Corp India Private Limited, Call to Connect India Private Limited, Route Mobile UK, Route SMS Solution Nigeria, Route SMS Solution FZ UAE, Route Mobile PT Limited Singapore, Route Connect Private Limited. तो ये इनकी सारी सब्सिडरीज है जो बाहर काम करती है फॉरेन कंट्रीज में। तो आइए अब मैं आपको प्रमोटर दिखाता हूँ, इस कंपनी का प्रमोटर क्या है। तो the promoter of our company is the Sandeep Kumar Gupta, Rajdeep Gupta. आप देखिए संदीप जी का ये पिक्चर और राजदीप जी का, तो ये 46 इयर्स के हैं, यंग हैं, 45 ईयर, दोनों भाई हैं और चंद्रकांत गुप्ता इनके पिताजी हैं। तो ये एक फैमिली बिजनेस है, इसलिए पार्टनरशिप का कोई झंझट नहीं, आराम से चलेगी कंपनी, दोनों भाई मिलके अच्छा चला रहे हैं। तो अब आगे इनका आगे आइए देखते हैं कि अब आइए देखते हैं कि अब तक कंपनी ने क्या डिविडेंड डिक्लेयर किया है। तो इन्होंने जो डिविडेंड डिक्लेयर किया है ये थ्री मंथ एंड जून थर्टी ट्वेंटी ट्वेंटी, यहाँ पे जो इन्होंने डिविडेंड डिक्लेयर किया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि dividend on equity share final dividend rate 15% 2020 में और 19 में भी, उसके बाद एंट्रीम डिविडेंड भी 15% और final dividend in million 75 million. तो कंपनी अच्छा खासा जो है डिविडेंड भी दे रही है, अपने एम्प्लॉय को शेयर्स भी दे रही है, तो कंपनी में कोई रिस्क फैक्टर नहीं। आइए अब देखते हैं फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन और फाइनेंशियल स्टेटमेंट कि इनके फाइनेंशियल, इनके बैलेंस शीट पे क्या कुछ हमें। अब यहाँ पे देखिए मैंने आपके सामने निकाला हुआ Route Mobile Limited restated consolidated statement of profit and loss. तो सबसे पहले देखते हैं रेवेन्यू। तो ये रेवेन्यू, रेवेन्यू इनका क्या है कि जून थर्टी ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पे इनका रेवेन्यू का ये देखिए फिगर, और इससे पहले ईयर एंडेड मार्च 31 में रेवेन्यू जो इन्होंने दिया था, तो रेवेन्यू इनका आ, आ, 2018 के बाद इंक्रीज हुआ 19 में, 20 में इंक्रीज हुआ, और ये तो अभी जो है सिर्फ एक क्वार्टर का रेवेन्यू है। उसके बाद इनका फिर देखते हैं कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में अगर देखें profit for the period and year, तो 2018 में 31 मार्च का जो है ये चार सौ छियासठ करोड़ का था। उसके बाद फिर ये 2019 में 545, 31 मार्च 2020 में इनका प्रॉफिट भी बढ़ता गया, और ये अभी एक क्वार्टर का इन्होंने 270 करोड़ के आसपास इन्होंने आ, फाइल किया है। उसके बाद देखते हैं कंप्रीहेंसिव इनकम, तो इनका प्रॉफिट भी, कंपनी की रेवेन्यू अच्छी है, प्रॉफिट है। तो the total comprehensive income for the period और ईयर, तो इसमें देखिए कि कंप्रीहेंसिव इनकम क्या था 18 में, 19 में और 20 में, इनका ये इनकम बढ़ता ही गया। तो कंपनी अच्छी प्रॉफिटेबल कंपनी है। अगर इसकी पूरी बात करें तो पूरे प्रॉफिट में है, प्रॉफिटेबल कंपनी है। तो सारा कुछ सामने है। Earning per equity share, earning per equity share देखें तो नाइन पॉइंट फाइव सेवन था 18 में, फिर ग्यारह रुपए, 2020 में तेरह रुपए, और ये यहाँ पे आपको आ रहा है फिर 5.42 FACE VALUE इसका जो है दस रुपए है। तो ये चौदह रुपए पिछले आ, को मान करके चले और आपको अभी तीन सौ पैंतालीस रुपए का ये आईपीओ ऑफर मिल रहा है। तो यहाँ से ये एटलीस्ट लगभग जो है 18-19 टाइम्स जो है ये ओवर प्राइस्ड है। तो ये अपने जो पी मल्टीपल है उससे अपने जो अगर इंडस्ट्री में और कंपैरिजन करें तो उन्नीस बीस के पी रेशियो पे ये जो है ना आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो कंपनी काफी fast growing technology driven company है। तो यहाँ से इस कंपनी का आगे पूरा ग्रोथ रहेगा। तो अब आते हैं, हम बात करते हैं कि हमें invest करना चाहिए। तो एक बार से हम जल्दी जल्दी रिकैप करते हैं कि क्या हमारा OFFER PRICE है, क्या सितंबर का है। तो बिड ऑफर ओपन हुआ आज वेडनेसडे सितंबर 9 को और ये 11 सितंबर फ्राइडे को लास्ट हो जाएगा। अब क्या आपको क्या साइज है, तो यहाँ से देखते हैं कि the price earning ratio based on diluted EPS 2020। तो यहाँ पे the price band is 350 per equity share, 345 350 रुपए का बैंड रखा गया है, 345 350 का बैंड रखा गया है। और तो इसमें आपको ये शेयर्स मिलने वाला है। तो 350, 345 से 350 के बीच में होगा और इसकी जो क्वांटिटी होगी वो 40 शेयर्स का एक जो है लॉट होगा, 40 शेयर्स का। तो ये लॉट साइज क्या है, तो आप यहाँ पे देखिए कि 40 EQUITY SHARES there after. तो क्या है कि the floor price is 34.5 times, तो साढ़े चौंतीस गुना इसका फ्लोर प्राइस चल रहा है। प्राइस बैंड आपका क्या है, 345 से 350 रुपए per equity share, face value 10 का है और आपको 40 क्वांटिटी का शेयर है। तो अब अगर डिसीजन की बात करें, मैं तो इसमें invest कर रहा हूं और मुझे ऐसा लगता है कि ये लिस्ट होने के बाद स्टॉक एक्सचेंज में उसके बाद ये हमें अच्छा रिटर्न प्रोवाइड करेगा। तो आज के लिए दोस्तों कैसा आपको हमारा ये इंफॉर्मेशन लगा, कंप्लीट हमने यहाँ पे आ, सेबी का जो डेटा सोर्स है यहाँ पे और आ, कंपनी की वेबसाइट पे जो उन्होंने दिया है, कंपनी के जो मैनेजमेंट है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, आपको सबका मैंने डिटेल्ड इंफॉर्मेशन में, समय कम है, समय की पाबंदी है, इसलिए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और अगले वीडियो में फिर हम मिलते हैं। आपको कैसा ये लगा Analysis, इंफॉर्मेशन आप जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आपका खूब ढेर सारा प्यार मिलता रहे और बेल आइकन को दबाएं ता, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज के लिए बस इतना ही, कल दोबारा फिर नए वीडियो के साथ आपके साथ फिर आऊंगा। आज के लिए नमस्कार।